उम्मीद करता हूँ जब से मैं ये reasoning की सीरीज़ बनाना स्टार्ट किया है तो 100 वीडियो में आपको पूरा reasoning जो मुझे कराना है इसमें आप लोगों को बहुत मज़ा आ रहा होगा। तो चलिए उसमें स्टार्ट करते हैं एक और नई वीडियो। मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल maths aware पे। इन क्वेश्चंस में अगर आप देख पा रहे होंगे तो हम यहाँ 8 से स्टार्ट किया है सीरीज़ और 113 पर पहुंच गए हैं। अब हमें नेक्स्ट वैल्यू चाहिए तो नेक्स्ट वैल्यू निकालने के लिए हम देख पा रहे हैं कि इतनी जल्दी जो है वैल्यू पहुंचने के लिए उसमें या तो मल्टीप्लिकेशन होता है या फिर वर्ग और घन की बात की जाती है। तो वर्ग और घन की बात करने के लिए यहाँ पर हम देखेंगे कि कोई वैल्यू वर्ग और घन के पास होनी चाहिए। जैसे 15 16 के पास है जो कि 4 का वर्ग है, लेकिन 8 2 का पूरा पूरा घन है। यहाँ पूरी पूरी वैल्यू और यहाँ उसके पास, और जबकि यहाँ तो पास में भी नहीं है, 36 के बहुत दूर है उससे, पाँच बजे पच्चीस से भी दूर है। तो इस तरीके से हम पता करते हैं कि कोई वैल्यू पूरा पूरा घन या वर्ग बनती है और बाकी उसके उससे दूर रहती है, तो वो वर्ग और घन में नहीं काउंट की जाती। इसमें फिर हम अगर एडिशन देखें, मतलब अंतर देखें, तो अंतर में जब हम चलेंगे तो यहाँ का अंतर और देखिए 7 है, और इतने छोटे छोटे अंतर से हम 113 पे इतनी जल्दी नहीं पहुंच सकते। तो इससे कंक्लूड कर सकते हैं कि जो भी ऐसी वैल्यूज होती हैं वो आपकी मल्टीप्लिकेशन से आती हैं। तो आठ दूनी सोलह ये दुगने के पास है, पंद्रह दूनी तीस ये भी डबल के पास है, उनतीस दूनी अट्ठावन ये भी डबल के पास है, सत्तावन दूनी एक सौ चौदह ये भी डबल के पास है, जबकि सब एक एक कम है। तो हमने क्या किया है, डबल किया है और एक माइनस किया है। यहाँ भी हमने डबल किया और एक माइनस किया, यहाँ भी हमने डबल किया और एक माइनस किया, यहाँ भी डबल करके एक माइनस करके हमारा आंसर आया है। तो जो हमें चाहिए, जहाँ हमारा क्वेश्चन मार्क है वहाँ भी हमें उससे पहली वैल्यू का डबल करना पड़ेगा, जो कि 113 का डबल होता है 226, उसमें से एक माइनस करेंगे तो 225 आपका आंसर हो जाएगा, जहां हमें खाली संख्या दी हुई थी जिसमें हमें पता करना था कि यहाँ क्या आएगा, तो उसमें आंसर आया है 225। मैंने इनमें ऑप्शन नहीं लिखे हैं, ऑप्शन लिखने से पता चलता है कि इससे उल्टी छोटी वैल्यू भी आ सकती थी, लेकिन हमने उसको नहीं लिखा है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आप इसको देखेंगे तो इसमें भी वही सेम क्रम, क्योंकि यहाँ भी देखिए 7 से स्टार्ट होके 127 पे यहाँ पहुँच गया इतना जल्दी, तो इसका मतलब क्या है कि ये या तो वर्ग का क्वेश्चन होगा या फिर मल्टीप्लिकेशन का। अंतर से इतनी जल्दी यहाँ पर नहीं पहुँच सकते। तो इसमें हम देखें तो वर्ग की फिर से बात करते हैं। वर्ग यहाँ ये 64 के पास है, ये 16 के पास है, ये आपका 8 के पास है, ये घन के पास है, ये वर्ग के पास है, ये वर्ग के पास है और ये कहीं भी नहीं है।
तो इस तरह के क्वेश्चन में हम लोग देख पाते हैं कि ये आपके मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें देखें तो सात दूनी चौदह, पंद्रह दूनी तीस, इकतीस दूनी बासठ, तिरसठ दूनी एक सौ छब्बीस, एक सौ सत्ताईस दूनी के पास होगा। तो it means हमने यहाँ डबल किया है और उससे एक ज़्यादा की तरफ जा रहे हैं, जबकि पिछले क्वेश्चन में आप देखेंगे एक माइनस हो रहा था डबल करके, यहाँ एक प्लस होएगा डबल करके। तो यहाँ पंद्रह दूनी तीस और एक हम उसमें ऐड कर देंगे, इकतीस दूनी बासठ और फिर एक ऐड कर देंगे, तिरसठ दूनी छब एक सौ छब्बीस और एक ऐड किया तो एक सौ सत्ताईस। अब एक सौ सत्ताईस का जब हम डबल कर रहे होंगे, एक सौ सत्ताईस का डबल जो होगा वो हमारा दो सौ चौवन होगा और उसमें एक ऐड करना होगा तो दो सौ पचपन यहाँ हमारी संख्या आ जाएगी। तो ये इसका आंसर आएगा हमारा दो सौ पचपन। लास्ट क्वेश्चन में अगर हम देखें, देखिए इसमें ना चार कोनों पर चार संख्याएं दी होती हैं और इनसे आपस में कुछ संबंध बनाकर बीच वाली संख्या हम निकाल पाते हैं। अब जो बीच वाली संख्या आ रही है ये थर्टी नाइन आ रही है, जबकि अब जो ये कोने वाली संख्याएं होती हैं इनको हम सबको आपस में ऐड कर सकते हैं, ऐसे ऐड करके भी निकाल सकते हैं, या फिर आमने सामने की संख्याओं में कुछ संबंध होता है उन संबंध को हम देखते हैं। जैसे आमने सामने वाली संख्याओं को हम जोड़ सकते हैं, हम गुणा कर सकते हैं और जो इन दोनों से संबंध आपस में आएगा वो इन दोनों से रिलेट कर लेंगे। तो इसमें थर्टी नाइन जो एक छोटी संख्या है तो वो कैसे आ सकती है कि हम आमने सामने की संख्याओं को मल्टीप्लाई करें, जैसे छः पंजे तीस और तीन तीन नौ तो उनतालीस जो कि यहाँ पर है, और यहाँ इसी चीज़ को क्रम को फॉलो करके ये अगर सही आएगा तो हम इसमें इसको अप्लाई करेंगे, नहीं तो फिर हम दूसरा तरीका देखेंगे। तो चार चौक सोलह, पाँच सते पैंतीस, तो ये बन गया आपका इक्यावन। इसका मतलब यही क्रम फॉलो हो रहा है तो उसी को हम यहाँ लगाएंगे। चार तीन बारह और पाँच पंजे पच्चीस, पाँच और दो सात, दो और एक तीन, तो इसका आंसर जो होगा क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा सैंतीस। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस किसी को किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो मुझे वो मैसेज कर सकता है, आप कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स लिख सकते हैं, मैं उनको आपको क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू क्वेश्चंस और ट्रिक्स के साथ। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.